एनसीआर में प्रदूषण का कहर जारी। हरियाणा के कई जगहों पर 400 के पार AQI. गुरुग्राम में 419 तो फरीदाबाद में 409 AQI दर्ज किया गया है। प्रदेश में पराली जलाने के मामले भी लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। हालाँकि कुछ तस्वीरें भी हमने आप तक साझा की हैं। बढ़ते प्रदूषण के बावजूद लोग आज भी पराली जला रहे हैं, कूड़ा करकट जला रहे हैं। सरकार और प्रशासन की तरफ से लगातार जागरूकता अभियान भी चलाई गई, लेकिन एक आम जनमानस अभी भी जागरूक नहीं हुआ है। तमाम किसान आज भी अपने खेतों में पराली जला रहे हैं। और मेरे सहयोगी महेंद्रगढ़ से अक्षय यादव जुड़ गए हैं। अक्षय, प्रदेश भर में प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और देखिए जिस जगह पर आप मौजूद हैं, किसी खेत के आसपास आप मौजूद हैं, यहाँ की सबसे पहले तो आप तस्वीरें दिखाइए और फिर दूसरा सवाल ये है कि ये भी बताइए कि क्या वहां पर भी गंभीर श्रेणी में है AQI का लेवल?
बिल्कुल साधना, मैं आपको बता दूं कि जो लगातार दिल्ली-एनसीआर की बात करूं चाहे हरियाणा की बात करूं, वहां पर जो प्रदूषण का लेवल है वो खतरनाक श्रेणी के अंदर फिलहाल भी बना हुआ है। कई स्थानों पर जो AQI का लेवल वो 400 के ऊपर है। महेंद्रगढ़ के अंदर भी AQI का लेवल जो चार सौ बयासी के करीब पहुंच गया था, लेकिन कल जो हवाओं में कुछ परिवर्तन हुआ उसकी वजह से कुछ राहत जरूर मिली है और ये 300 के करीब आज आया है। लेकिन फिलहाल भी जो किसान है वो पराली जलाने के जो मामले वो सामने आ रहे हैं। बाकायदा कल जो 3 किसान है उनको हिरासत के अंदर भी लिया गया है। इस वक्त मैं महेंद्रगढ़ के अंदर मौजूद हूँ। हालांकि यहाँ पर जो धान की जो खेती वो नहीं की जाती है और पराली जलाने के ऐसे कोई भी मामले यहाँ पर सामने नहीं आते हैं, बल्कि आसपास के जो जिले हैं वहीं से जो किसान है वो जो पराली जलाते हैं उसकी जो जहरीली हवा वो महेंद्रगढ़ के अंदर आती है और यहाँ की जो आबो हवा वो भी खराब होने लगती है। फिलहाल महेंद्रगढ़ का अगर आज के एक लेवल की बात करूँ तो 300 के करीब का है और जिला प्रशासन के द्वारा यहाँ पर ग्रेप 4 के नियम लागू करके धारा 144 जरूर लागू की गई है, लेकिन जो क्रेशर यहाँ पर 88 के करीब जो क्रेशर संचालक है और ग्राइंडिंग यूनिट है उन पर जो धड़ल्ले से अभी भी जो काम है वो चलता हुआ नजर आ रहा है। सीएम फ्लाइंग के द्वारा बाकायदा वहां पर छापेमारी की गई तो वहां पर जो 4 के करीब क्रेशर ऐसे पकड़े जो कि नियमों की अवहेलना करते हुए वहां पर जो क्रेशर का कार्य है वो चलता हुआ नजर आया। वहीं मैं बता दूं कि जो दिन के समय में यहाँ पर कुछ राहत जरूर मिलती है, लेकिन सुबह की जो हवा वो फिलहाल भी जहरीली बनी हुई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भी लगातार निर्देश दिए जाते हैं कि ऐसे के अंदर आप सुबह की सैर पर जाने से बचें, बाकायदा जब भी आप बाहर निकलते हैं तो मास्क का प्रयोग करें। और किसानों से भी सरकार बार बार आग्रह कर रही है कि कोई भी ऐसा अपनी फसल का अवशेष हो उसको ना जलाए जिससे कि प्रदूषण हो। पहले 9 या 10 तारीख को जब बारिश हुई थी तो AQI का लेवल जो 300 के ऊपर बना हुआ था उसमें जरूर राहत मिली थी और वो AQI का लेवल 120 या 30 पर पहुंच गया था। लेकिन दिवाली के त्योहार पर जिस तरह से आतिशबाजी का जो दौर शुरू हुआ उसके बाद जो पटाखे हैं उनकी जो कारण जो जहरीली हवा एक बार फिर हो गई थी और चार सौ बयासी तक लेवल पहुंचा। और फिलहाल स्वास्थ्य विभाग की तरफ से यही निर्देश दिए गए हैं कि आप जो सावधानी है वो जरूर बरतें और बाकायदा स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जागरूकता के भी जो कदम उठाए जा रहे हैं, जिला प्रशासन भी किसानों को जागरूक कर रहा है तथा आसपास के क्षेत्र में विभिन्न जो जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं ताकि जो किसानों को पराली के अवशेष है वो जलाने। मैं बता दूं आपको कि जो पराली है वो किसान को सबसे ज्यादा जल्दी होती है इस समय कि वो अपनी खेत को खाली कर कर अगली फसल के लिए तैयार की। तो सरकार के द्वारा जब तक पराली प्रबंधन के जो ठोस कदम नहीं उठाए जाएंगे तब तक ये दो महीने हैं इनके अंदर खासकर लोगों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ता रहेगा। जी
हम्म, बिल्कुल अक्षय। अक्षय, इस बीच सवाल ये भी उठता है कि सरकार और प्रशासन की तरफ से जो नियम बनाए गए हैं उन नियमों की अनदेखी कर रहा है एक आम जनमानस, एक किसान जो है वो अनदेखी कर रहा है। हालांकि अभी भी पराली जलाने के मामले सामने आए हैं। अभी पहले की बात करें 2022 की और अब 2023 की बात करें तो अब क्या कोई फर्क आपको नजर आया है? कितने परसेंट अभी भी आंकड़ा नजर आया है पराली जलाने के मामलों में?
बिल्कुल साधना, जैसे कि पराली जलाने के आंकड़ों की बात करूं तो जो सरकार की सख्ती है तथा सरकार के द्वारा जो कदम उठाए गए हैं उससे जो पराली जलाने के जो मामले हैं वो बिल्कुल उसमें कमी जरूर आई है।
हाँ।
लेकिन अगर यहाँ के अलावा मैं पंजाब की बात करूं तो वहां पर जो पराली है वो भी धड़ल्ले से जलाई गई है और सरकार एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ने की बजाय अगर उसके प्रबंधन की कोई खास व्यवस्था करे तो इसमें ज्यादा जो सुधार हो सकता है। महेंद्रगढ़ के अंदर एक ऐसा प्लांट भी है जिसमें कि जो पराली जो फसलों का अवशेष उसके वेस्टेज से वहां से बिजली प्रोडक्शन का कार्य होता है, लेकिन वहां पर ग्रामीणों के द्वारा विरोध ये किया जाता है कि वहां पर जो पराली के ओवरलोड वाहन है वो आते हैं और सरकार के द्वारा जब सख्ती की गई तो विभिन्न अपने हरियाणा के हिस्सों से वहां पर जो पराली वो पहुंची, लेकिन वहां पर ग्रामीणों के द्वारा विरोध किया गया कि ओवरलोड वाहन आते हैं उसके कारण उनको खासा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो ऐसे कोई विभिन्न जगह पर ऐसे जो कोई प्रबंधन के जो ठोस कदम सरकार के द्वारा उठाए जाने चाहिए ताकि जो किसान अपने समय पर जो फसल के अवशेष है उनको वहां तक पहुंचा भी सके और अगली अगली जो फसल है उसकी तैयारी भी कर सके। तो ये बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। और सबसे ज्यादा जरूरी है कि जो किसान जो पराली जलाते हैं उनको इसके बारे में जागरूकता फैलाई जाए कि आप इसका उपयोग है वो या तो खाद बनाने के लिए करें या उस प्लांट तक पहुंचाने के लिए करें। बाकायदा सरकार के दो हजार रूटावेटर हैं उन पर जो सब्सिडी भी प्रदान की गई है, रूटावेटर है वो इनको चकनाचूर करके खाद में परिवर्तन करने का जो कार्य है वो करते हैं। तो ऐसे में जरूरी है कि जागरूकता भी जरूरी है और किसानों को भी जो सरकार है उनके दिए गए निर्देशों का जरूर पालन करना चाहिए। वहीं मैं बात करूं महेंद्रगढ़ के अंदर अट्ठासी जो स्टोन क्रेशर व ग्राइंडिंग यूनिट है उनको सरकार की तरफ से सख्त निर्देश जरूर दिए गए थे कि जो प्रदूषण का लेवल वो लगातार बढ़ रहा है तो ऐसे में आप इनको बंद कीजिए, लेकिन उनकी जो अवहेलना है उनके द्वारा ही की जा रही है। आमजन की तो छोड़िए, जो संचालक है अट्ठासी के करीब उनसे लगातार जो धूल मिट्टी उड़ती है, जब चार सौ से ऊपर का एक लेवल था जब वहां पर सीएम फ्लाइंग की टीम पहुंची और वहां पर वो कहीं ना कहीं चलती मिली और नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए मिले और उनके खिलाफ एक टीम है उसका गठन किया गया है। अब देखने वाली बात होगी कि वह जो कमेटी है उस पर क्या निर्णय लेती है और क्या उनके खिलाफ कदम उठाया जाता है। जी।
चलिए अक्षय, बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी देने के लिए और खबर पर नजर बनाए रखने के लिए। तो देखिए, प्रदूषित शहर है और हवा में जहर है। तमाम जिलों का क्या कुछ AQI है इसका हम जिक्र कर रहे हैं।